Hi guys, welcome to the new video. Uh, today is Friday and FridayKnowledgeSeries में हम एक और वीडियो में आप सबका स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज का जो थंबनेल है उसको देख के आपको पता चल ही गया होगा कि I will explain a very simple three simple steps जो कि आपका जो ट्रेडिंग एक्टिविटी है उसको एक एनहेंस कर सकता है और एक नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकता है। क्योंकि काफ़ी बार हम देखते हैं कि हमें एंट्री और एग्जिट काफ़ी अच्छे से पता होता है, बट काफ़ी tools, many tools, so many tools, तो उसके चक्कर में क्या होता है कि काफ़ी बार एंट्री एग्जिट में हमें तकलीफ़ होती है। तो उसको कैसे अवॉइड करें, तो हम सिंपल तीन स्टेप्स में मैं आपको दिखाऊंगा। बहुत ही शॉर्ट में मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ क्योंकि बहुत ही ईजी है, आसान तरीका है। थ्री सिंपल स्टेप्स जो आपका, जो आप ओवर ट्रेडिंग कर रहे हो या फिर आपको जो, आ, प्रॉब्लम हो रहा है, आ, ट्रेडिंग में, वेदर इट्स अ स्विंग ट्रेड और मे बी इंट्राडे ट्रेड, हर जगह पे एप्लीकेबल रहेगा। So three simple steps to filter your trade, simple three steps process है ये। तो तीन, कौन से वो तीन स्टेप्स है देखते हैं। सबसे पहला, आई होपफुली आप नोट डाउन कर रहे हो, you can go with the trend. आप हमेशा ट्रेंड के साथ ट्रेड लीजिए और उसके लिए हम, मैं आपको टूल भी सजेस्ट करूंगा, मूविंग एवरेज। ठीक है, कोई भी मूविंग एवरेज यूज़ कर सकते हो। आई यूज़ प्रीफर 55 एस एम ए, आप 20 भी कर सकते हो। सो मैं वहाँ पे आपको शो भी करूँगा एग्जाम्पल के साथ। So whenever moving average is rising, go for the long trade. ठीक है, moving average slope is rising, go for long trade. M A slope is down, then go for the short trade. Very simple. Slope के साथ आप ट्रेड प्लान करिए, राइजिंग में बाइंग, और अगर, अ, डाउन ट्रेंड स्लोप डाउन है तो सेलिंग का हम प्लान कर सकते हैं। ठीक है, so let me show you here. चलिए, मैं हर बार 55 दिखाता हूँ, इस बार मैं 20 ई एम ए यूज़ कर रहा हूँ। You can see here 20 E M A है ये, 20 दिन का मैंने यहाँ पे प्लेस किया हुआ है। एंड लेट्स चेक कि राइजिंग मूविंग एवरेज में ही हमें बाइंग का सोचना है। So here you can see a very good extended rally. So आप स्ट्रेटेजी आप कोई भी प्ले करो, रेंज ब्रेकआउट प्ले कर रहे हो या फिर मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे बाय कर रहे हो, बट मूविंग एवरेज का स्लोप राइजिंग है, you can go for the buying opportunities. ठीक है, आ, एक और एग्जांपल्स मैं आपको दिखाता हूँ।
सो, यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो कि स्लोप राइजिंग है, सो आपको बाइंग सोचना है। अभी वो रेंज ब्रेक कर रहा है या फिर मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे बाई हो रहा है। So whatever the strategy you are applying, और टाइम फ्रेम भी कोई भी हो चलेगा। यहाँ पे भी आपको देखने को मिल रहा है स्लोप इज डाउन, सो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज़ देखने हैं, बहुत सारे मिलेंगे आपको। स्मॉलर टाइम फ्रेम में भी आप जा सकते हो। एक और एग्जांपल देते हैं, यहाँ पे देखिए मूविंग एवरेज का स्लोप जब भी नीचे के साइड है, go for the short sell, support break पे आप ट्रेड कर सकते हो, पुल बैक पे ट्रेड कर सकते हो, जैसे यहाँ पे हुए। You can plan like this. So very simple first step is moving average, trend के साथ ट्रेड करेंगे हम, कौन से ट्रेंड और मूविंग एवरेज यूज़ करेंगे हम। मैंने आपको 20 दिखाया, आप 55 कर सकते हो यार, whatever moving average you are following. The second step is go with the relative strength, ठीक है, रिलेटिव स्ट्रेंथ। अभी ये कैसे देखेंगे, विथ सेक्टर के साथ कंपेयर करेंगे। मतलब कि फॉर एग्जांपल मेटल स्टॉक्स में बुलिश मोमेंटम है, अगर मेटल स्टॉक बुलिश मोमेंटम है then go for the best strong stocks, जो भी बेस्ट है स्ट्रॉन्ग होगा उसमें मेटल में हम बाइंग करेंगे। और लेट्स से वीकनेस है, कोई आईटी में वीकनेस है, let's say example IT bearish है, तो उसमें जो वीक स्टॉक रहेगा सबसे उसको हम शॉर्ट सेल करेंगे, ठीक है। सो सेक्टर भी बुलिश होना चाहिए और उसमें जो हाईएस्ट स्ट्रॉन्ग स्टॉक है पहले दो उस पर फोकस करेंगे बाइंग के लिए। और वीकनेस में, बेरिश में जो सेक्टर वीक है उसमें जो वीक स्टॉक है उसको हम शॉर्ट सेल प्लान कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप इसमें देख सकते हैं। लेट्स से अभी हम देखते हैं निफ्टी मेटल में काफ़ी अच्छा मोमेंटम है। सो निफ्टी मेटल में हमें एक अच्छा यहाँ पे मोमेंटम दिख रहा है। सो उसके स्टॉक्स हम देख सकते हैं, लाइक हिंडाल्को है, ये मैन्युअली मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको ये प्रोसेस शांति से देख के करना होगा। लेट्स से हिंडाल्को है, उसमें आप ट्राई कर सकते हो। फिर दूसरा स्टॉक देखिए इसका टाटा स्टील। सो कहाँ पे आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है वो देखिए, वेदांता है तो वो भी आप देख सकते हो। सो देखिए वेदांता में अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ है, बाकी के दो स्टॉक्स में अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। So this is a way. Weak stock है तो उसमें भी वीक स्टॉक है, वीक सेक्टर ढूंढिए पहले तो, और वीक स्टॉक उसके अंदर आप ढूंढ सकते हो। एंड लास्ट स्टेप जो आपको फॉलो करना है फिल्टरेशन के लिए, which is risk to reward, R R जिसको बोलेंगे, रिस्क टू रिवॉर्ड क्या है, ठीक है। Let's say one raise to three आप स्विंग के लिए प्लान कर सकते हो अगर आप पोजिशनल जा रहे हो स्विंग ट्रेड। सो जहाँ पे आपका लेट्स से टेन पॉइंट्स का आपका एसएल है, ठीक है, तो आप थर्टी पॉइंट्स टारगेट के लिए प्ले करोगे। So one raise to three intraday है, अगर आप इंट्राडे में जा रहे हो so one raise to one या फिर वन पॉइंट फाइव के लिए आप जा सकते हो। डिफिकल्ट है इसमें वन रेस टू थ्री मिलना, हर बार नहीं मिलेगा, but one raise to one, one point five आपको अल्टरनेट मिलते रहेंगे और रेगुलरली मिलते हैं। सो, तीन सिंपल स्टेप्स आपको देखने हैं। जैसे कि अभी मैं रिवाइंड रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहला तो ट्रेंड देखेंगे हम, राइजिंग या फिर डिक्लाइन एम ए। दूसरा रहेगा रिलेटिव स्ट्रेंथ, मतलब कि सेक्टर के साथ हम जाएंगे, सेक्टर के साथ। एंड थर्ड रहेगा risk to reward ratio, swing के लिए one raise to three, intraday के लिए वन रेस टू वन या फिर वन पॉइंट फाइव। ये सिंपल तीन स्टेप्स फॉलो करने हैं। कोई भी ट्रेड लेने से पहले ये चीज़ आप ध्यान में रखिए और सोचिए, तो आपके आधे से ज़्यादा ट्रेड आप नहीं करोगे, क्योंकि अगर ये फिल्ट्रेशन में प्रोसेस में आ रहा है, पास हो रहा है, then you can take a trade. Simple, okay, very simple and short video रखेंगे ये। आशा रखता हूँ आपको सीखने को मिला हो। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you so much, good bye everyone and happy trading.